छत्तीसगढ़ में कबीर के चिन्ह। साहेब बंदगी, यह कबीर पंथियों का अभिवादन है। कबीर की याद आते ही बहुत से प्रश्न सहसा उठ खड़े होते हैं कि वे क्या थे। वे सभी पर गरियाते थे, उनके निशाने पर हिंदू मुस्लिम दोनों थे। असल में कबीर क्या नहीं थे, सवाल यह होना चाहिए। वे संत थे या कवि या क्रांतिकारी? कबीर ये सभी थे। वे आडंबर और दिखावे पर प्रहार करने वाले ऐसे निर्दयी थे जिन्होंने बिना मुलाहिजा किए हिंदू और मुसलमानों को समान रूप से लताड़ लगाई थी। कबीर तो सही मायनों में मानवता के पूजक थे। वे इंसान के भीतर राम रहीम को, कृष्ण करीम को और काशी काबा को एक साथ देखा करते थे। तभी तो उनमें इतना साहस था कि वे कह सके, मंदिर तोड़ो, मस्जिद तोड़ो, इससे क्या मुलायका है, पर किसी का दिल मत तोड़ो, यह घर खास खुदाए का है। वे फिर कहते हैं, काबा फिर काशी भया, राम भया रहीम, मोठ चुन मैदा भया, बैठ कबीरा जीम। जो आडंबर और कर्मकांड को ईश्वर प्राप्ति के मार्ग में बाधा समझते थे, उन्हें कबीर का दर्शन खूब भाया। बड़े पैमाने पर लोग उनके अनुयायी बने। आज उन्हें हम कबीर पंथी कहते हैं। संत कबीर के शिष्यों चतुर्भुज, बंके जी, सहते जी और धर्मदास ने पंथ के प्रचार प्रसार का जिम्मा लिया। इनमें धर्मदास ने छत्तीसगढ़ी शाखा की स्थापना की। इस वक्त देश भर में सबसे मजबूत कबीरपंथी शाखा मानी जाती है। माना जाता है कि धर्मदास ने कबीर के लगभग सौ साल के बाद इस पंथ की शुरुआत की थी। धर्मदास को छत्तीसगढ़ में धनी धर्मदास भी कहा जाता है। कबीर पंथ के दो प्रमुख केंद्र हैं। पहला काशी में कबीर चौरा, जिसकी एक उपशाखा मगहर में है, और दूसरा बड़ा केंद्र छत्तीसगढ़ में है। इसकी भी कई शाखाएं और उपशाखाएं हैं, जिनमें कबीर चौरा, जगदीशपुरी, हरकेसर मठ, कबीर निर्णय मंदिर जो बुरहानपुर में है, लक्ष्मीपुर मठ, मंडला और दामाखेड़ा, उसके साथ छतरपुर आदि हैं। कबीर पंथ में प्रार्थना को बंदगी कहते हैं। सुबह और रात में भोजन के बाद बंदगी की जाती है। कबीर पंथी मानव शरीर को पंच तत्वों से बना मानते हैं, लिहाजा ये पंच तत्वों से विजय प्राप्त करने के लिए पांच बार बंदगी को आवश्यक समझते हैं। आइए अब जानते हैं धनी धर्मदास को। उनके बचपन का नाम जुड़ावन था। यह छत्तीसगढ़ी के जुड़ यानी ठंडा से बना है। मोटे तौर पर जुड़ावन का अर्थ होता है जोड़ने वाला या मन को ठंडा करने वाला।
धर्मदास मध्य प्रदेश के बांधवगढ़ के निवासी कसौधन बनिया थे। उनकी पत्नी का नाम अमीन था। इनके नारायण दास और चूड़ामणि दो पुत्र भी थे। मान्यता है कि धर्मदास ने कबीर की मौलिक रचनाओं को लिपिबद्ध किया। उनकी रचनाओं में छत्तीसगढ़ी के शब्दों का बहुतायत से प्रयोग हुआ है। कहा जाता है कि धरीम धर्मदास की मृत्यु जगन्नाथपुरी में सन पंद्रह सौ उनहत्तर में हुई थी। छत्तीसगढ़ में उनके प्रभाव से अधिकांश कसौधन बनिया और अन्य जाति समूह भी कबीर पंथ में शामिल हुए थे। छत्तीसगढ़ में ऐसी जनश्रुति है कि कबीर और नानक की मुलाकात गौरेला में हुई थी। हालांकि इसकी सत्यता की पुष्टि अभी बाकी है। वैसे यहाँ कबीर चौरा भी है। छत्तीसगढ़ में कवर्धा में धर्मदास ने अपना निवास बनाया, इसलिए कवर्धा जिला मुख्यालय का नाम कबीरधाम रखा गया है। दामाखेड़ा छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर के समीप कबीर पंथियों की तीर्थस्थली है। यहाँ देश और दुनिया से श्रद्धालु बड़ी संख्या में दर्शन के लिए आते हैं। रायपुर बिलासपुर सड़क मार्ग पर सिमगा से 10 किलोमीटर की दूरी पर दामाखेड़ा एक छोटा सा गांव है। दामाखेड़ा में कबीर मठ की स्थापना 1903 में कबीर पंथ के बारहवें गुरु अग्रनाम साहब ने दशहरा के दिन की थी। मान्यता यह भी है कि संत धर्मदास को कबीर ने अपना संपूर्ण आध्यात्मिक ज्ञान दिया और द्वितीय पुत्र मुक्तामणि नाम साहब को बयालीस पीढ़ी तक कबीर पंथ का प्रचार प्रसार करने का आशीर्वाद प्रदान किया था। इस तरह मुक्तामणि नाम साहब कबीर पंथ के प्रथम वंश गुरु कहलाए, जिन्होंने छत्तीसगढ़ के कोरबा जिले के कुटुमाल को पंथ के प्रचार प्रसार के लिए अपना कार्यक्षेत्र बनाया। यूँ तो छत्तीसगढ़ में कई स्थानों पर कबीर आश्रम हैं, लेकिन दामाखेड़ा का कबीर आश्रम प्रमुख माना जाता है। इसी आश्रम से सभी आश्रमों की गतिविधियां संचालित होती हैं। कबीर पंथ में चौका आरती का बहुत महत्व है। यह गुरु पूजा विधान है। दामाखेड़ा के समाधि मंदिर के मध्य वंश गुरु और गुरु माताओं की समाधियां हैं। साथ ही यहाँ कबीर पंथ के प्रथम वंश गुरु मुक्तामणि नाम साहब का मंदिर भी है। इसके ठीक सामने कबीर पंथ का प्रतीक सफ़ेद ध्वज संगमरमर के चबूतरे पर लहरा रहा है। छत्तीसगढ़ के निवासियों में कबीर का गहरा असर रहा है, तभी तो वे भोले भाले अतिथियों का सत्कार करने वाले और समरसता के मापदंड बने हुए हैं।